OnePlus Nord CE 2 यार इस बार का OnePlus का आई थिंक सबसे ज्यादा बिकने वाला स्मार्टफोन बन चुका है और यहाँ पे यार उसका कंपैरिजन मोटो के Edge 30 के साथ ना हो ऐसा हो सकता है। आप लोग की काफी सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि दोनों का फुल टू कंपैरिजन हो जाए, तो आज के वीडियो में एकदम गर्मा गर्म आपके सामने पेश है दोनों का यार फुल टू कंपैरिजन, चाहे वो बिल्ड हो, डिस्प्ले हो, यूआई एक्सपीरियंस हो, कौन बेटर आपको देखने को मिलता है। दोनों के बीच में पता है यार आपको ऑलमोस्ट चार हजार रुपए का डिफरेंस अगर मैं बिना ऑफर वगैरह के बात करूं देखने को मिलेगा, जहां पे OnePlus आपको चौबीस का मिलता है, वहीं मोटो आपको अट्ठाईस का मिल जाता है ना। तो <laughs> देखते हैं कौन कितना बेटर है। चलो बिना टाइम गवाए आप वो नीचे लाल वाले बटन को अभी दबा दो और वीडियो को पसंद आए ना तो वो लाइक वाले बटन को भी साथ ही साथ दबा दो। सबसे पहले बिल्ड और डिजाइन की बात कर लेते हैं। मतलब मोटो का तो यही चीज है कि यार मोटा मोटा नहीं रहा, स्लिम हो गया है तो नाम चेंज करके इसका कुछ और रखना चाहिए। एकदम हल्का एकदम पतला आपको फोन देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही हल्का है यार, बहुत ही पतला है यार, मतलब क्या ही बात करी जाए इसकी बिल्ड और डिजाइन की। वहीं यार आपको मैं बताऊं OnePlus भी हल्का और आपको पतला देखने को मिलता है, लेकिन मोटो से कोई कंपैरिजन नहीं है। मोटो में आपको बीच में फ्लैट एजेस देखने को मिल जाते हैं, आपको यहाँ पे OnePlus में थोड़े से कर्व्ड एजेस के साथ देखने को मिलता है। अब दोनों में ही देखो बैक डिजाइन आपको प्लास्टिक का देखने को मिलता है, लेकिन दोनों में ही थोड़े से ग्लॉसी और थोड़े से ग्लास्टिक वाले डिजाइन देखने को मिलते हैं। एक तरफ OnePlus में देखो ग्लास वाली फील जरूर से देता है, है प्लास्टिक, लेकिन इसके अंदर आपको स्क्रैचेस बहुत ही जल्दी आ जाते हैं। वहीं मोटो आपको देखो थोड़ी सी मैटी फिनिश जरूर से देता है, लेकिन इसके अंदर फिंगरप्रिंट स्मचेस बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं। तो दोनों में ही एक चीज आपको <laughs> देखने के लिए मिलेगी, आप दोनों में ही बिना कवर के यूज करोगे बैक आपकी काफी जल्दी खराब होने वाली है, मतलब फोन की यहाँ पे होने वाली है, वो चीज आपको देखने को मिलती है। लेकिन यार इन हैंड फील यार दोनों में ही काफी अच्छी है और दोनों को ही वन हैंड यूजर्स के लिए यूज कर सकते हो। आपको हाथ में दोनों को लेना होगा, उसी के बाद आई थिंक आप डिसाइड कर पाओगे कि कौन सा आपके लिए बेटर है। मैं कहूं ना तो मुझे इन हैंड फील थोड़ी सी बेटर OnePlus की यहाँ पे लगी है। मोटो में थोड़े से फ्लैट एजेस है ना, तो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल पकड़ने में हो जाता है हल्का हल्का। लेकिन एक चीज की बात करूं, यहाँ पे OnePlus में आपको three point five M M jack का गड्ढा मिल जाता है, वो मोटो में आपको नहीं मिलेगा। और वहीं पे OnePlus में आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिलता है, यानी दो सिम के साथ आप माइक्रो एसडी कार्ड लगा सकते हो, वो भी आपको मोटो में नहीं देखने को मिलेगा। दोनों ही फाइव जी स्मार्टफोन आपको मिलते हैं। मोटो में आपको तेरह फाइव जी के बैंड देखने को मिल जाएंगे, OnePlus में आपको आठ फाइव जी के बैंड देखने को मिलते हैं। फाइव जी आने के बाद डिसाइड करेंगे, लेकिन दोनों में ही फोर जी प्लस का बहुत ही बढ़िया वाला आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है। लेकिन उसी के अलावा अगर मैं बात करूं जहां मोटो बेटर काम करता है, वो है यहाँ पे इसकी स्पीकर्स के मामले में डुअल स्पीकर मिलते हैं और वो भी डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ, तो क्या ही लाउड साउंड करते हैं और क्या ही मजेदार स्पीकर आपको देखने को मिलते हैं। वहां पे यार OnePlus थोड़ा सा फीका पड़ जाता है सिंगल स्पीकर के साथ, इतना कुछ खास स्पीकर आपको एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। और मोटो में यार यहाँ जो हैप्टिक्स वगैरह है वो भी थोड़ी सी बेटर मिलती है OnePlus के कंपेरिजन में, तो वहां पे OnePlus को और थोड़ा वर्क करता तो और अच्छा होता। लेकिन दोनों में ही इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, दोनों का क्विक है, बहुत ही आराम से अनलॉक हो जाता है, दोनों में अच्छी तरीके से वर्क करता है, तो कोई भी इशू इन डिस्प्ले में आपको नहीं आएगा। दोनों में ही फेस अनलॉक भी आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन जहां पे मोटो एक तगड़ा काम करता है ना, वो है डिस्प्ले। मोटो के अंदर आपको सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच की टेन इंच की पी ओलेड वन फोर्टी फोर हर्ट्ज वाली डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। OnePlus में आपको सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंच की देखने को मिलेगी नाइंटी हर्ट्ज की full H D plus AMOLED display. लेकिन यार जब आप देखते हो फ्रंट से तो मोटो के कितने पतले बेजल, कितने पतला चिन देखने को मिलता है, तो वो वाला जो एक्सपीरियंस यहाँ पे देता है मोटोरोला, I don't think कि आपको कोई भी स्मार्टफोन दे पाएगा। ये चीज के मामले में मोटो एकदम किल्ड कर देता है OnePlus को, मैं आपको यहाँ पे इतना कह सकता हूँ। डिस्प्ले दिखने में काफी मस्त आपको देखने को मिलती है। हालांकि अगर मैं आउटडोर ब्राइटनेस की बात करूंगा वहां पे मोटो थोड़ा सा कम ब्राइट है एज कंपेयर टू OnePlus, लेकिन दोनों ही आउटडोर विजिबल हो जाते हैं। और एक चीज और जहां पे OnePlus थोड़ा सा बेटर रहता है वो है प्रोटेक्शन में, जहां पे आपको OnePlus में गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है, मोटो में आपको सिर्फ गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। हालांकि दोनों ही HDR10 certified display आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर मैं बात करूंगा कलर्स वगैरह की, तो यहाँ पे यार मोटो में 10 बिट का पैनल काफी अच्छे कलर्स निकाल के देता है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको रियल टू लाइफ नेचुरल वाले कलर्स देखने को मिलेंगे। वहीं OnePlus में मैं कहूंगा कलर्स इतने खासा अच्छे मुझे नहीं लगे हैं, काफी ज्यादा कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे कलर्स वगैरह कर देता है एंड काफी सेचुरेटेड भी कर देता है मोस्ट ऑफ द टाइम. उस जगह पे मैं कहूंगा यार मोटो की कलर ट्यूनिंग मुझे काफी बेटर लगी है एंड कलर्स वगैरह भी निकल के आपको काफी अच्छी तरीके से देखने को मिलेंगे। और डिस्प्ले क्वालिटी मोटो की एक नंबर आपको देखने को मिलेगी विदाउट एनी डाउट। यार मैं आपको कह सकता हूं यहाँ पे पी ओलेड डिस्प्ले मोटो की 10 बिट वाली बहुत ही अच्छी है देखने को मिल जाती है। हालांकि यार OnePlus के भी ठीक है, लेकिन कहीं कहीं पे यार कलर्स को ये फेर बदल करता है, थोड़ा सा वो अच्छा नहीं लगता है। और भाई बेजल्स क्या ही मस्त मोटो के निकले हुए हैं यहाँ पे, <laughs> मजेदार एकदम सीन बन जाता है। हालांकि अगर मैं बात करूं दोनों की जो पावर दी हुई है, एक तरफ आपको यहाँ पे MediaTek का डायमेंसिटी 900 देखने को मिलता है, वहीं पे आपको दूसरी तरफ मिलता है स्नैपड्रैगन का 778G प्लस। अब अगर डे टू डे यूजर्स की बात करूंगा तो वहां पे I don't think कि दोनों में से किसी में आपको कोई डिफरेंस देखने को मिलेगा। ऐप ओपनिंग में भी आपको दिखा दूं ना तो दोनों ही एकदम साइड बाय साइड ओपन होते हैं, ऐप के बिटवीन में स्विच करने में काफी एकदम सिमिलर देखने को मिलते हैं और काफी स्मूथ परफॉर्म करते हैं यार डे टू डे यूजर्स में। और ये वाली सब चिप है ना, आपको डे टू डे यूजर्स में कोई भी इतना फर्क नहीं देखने को मिलने वाला है। इवन एकदम स्क्रॉलिंग भी मैं बताऊंगा ना तो दोनों में ही स्मूथ आपको देखने को मिल जाती है। 144 और 90 हर्ट्ज में भी आपको डिफरेंस जरूर से मिलेगा, 144 हर्ट्ज काफी स्मूदर आपको देखने को मिल जाएगा। और वहीं पे अगर मैं ऑन पेपर आपको स्कोर भी दिखा दूं तो वहां पे मोटो थोड़ा सा बेटर स्कोर करता हुआ आपको मिलेगा। हालांकि सीपीयू थ्रॉटलिंग में मोटो पता नहीं क्यों सही से वर्क नहीं कर रहा है, वो चीज एक आपको देखने को मिलती है। लेकिन डे टू डे यूज में दोनों ही काफी अच्छी मक्खन के तरीके से मैं कहूंगा वर्क करते हुए मिलते हैं। लेकिन वहीं पे अगर गेमिंग की बात आ जाती है तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं कंफ्यूज जरूर से हूं, क्योंकि यहाँ पे यार OnePlus जो है ना थोड़ा सा बेटर परफॉर्म कर रहा है। अब यहाँ पे मैं मोटो के लिए कहूंगा तो थोड़ा सा यहाँ पे यार इसमें फ्रेम ड्रॉप ज्यादा मुझे देखने को मिले हैं अगर 60 FPS की बात करूं। बाकी दोनों में जायरोस्कोप तो काफी अच्छा देखने को मिल जाता है, दोनों में ही एक्सट्रीम सेटिंग में आप गेम प्ले कर सकते हो। लेकिन I guess यार मोटो की अभी चिप थोड़ी सी नई है तो उस चक्कर में हो सकता है कि ऑप्टिमाइजेशन इसके अंदर बीजीएमआई का इतना अच्छा ना हो, क्योंकि वो चीज में फ्रेम ड्रॉप थोड़े से ज्यादा देखने को मिले। तो अगर आप एकदम हार्डकोर गेमिंग करते हो, फिलहाल OnePlus थोड़ा सा बेटर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन अगर आप कैजुअल गेमिंग करते हो तो I don't think कि आपको दोनों में कोई डिफरेंस देखने को मिलेगा। लेकिन हीटिंग की समस्या यार जरूर से आपको मोटो में यहाँ पे पता चल जाएगी, क्योंकि पतली बॉडी होने के कारण जो हीट है थोड़ी सी ज्यादा ही बाहर निकल के आ जाती है, तो आपको फ्रंट में और बैक में वो फील होने लगेगा। OnePlus इतना हीट नहीं होता है, लेकिन हाँ फील होने लगता है कि थोड़ा थोड़ा हीट हो गया है। अगर आप लॉन्ग टर्म लॉन्ग सेशन खेलो इसके अंदर भी थोड़ी बहुत फील आपको यहाँ पे देता है, लेकिन मोटो थोड़े जल्दी देने लगता है, तो वहां पे हीटिंग में थोड़ा सा मुझे मोटो के यहाँ पे पता चला है। हालांकि यार दोनों में ही देखो क्लीन यूआई मैं जरूर से कहूंगा, लेकिन यार एंड्रॉइड 12 आपको सिर्फ मोटो यहाँ पे अभी दे रहा है, OnePlus अभी भी एंड्रॉइड 11 में ही अटका हुआ है और ऑप्टिमाइजेशन तो दोनों की ही अच्छी है, लेकिन मोटो का यूआई एक्सपीरियंस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। यूआई अच्छी है, साथ ही साथ एंड्रॉइड 12 जो स्टॉक वाली फील है वो काफ़ी मस्त देता है। फीचर्स वगैरह भी मोटो के काफ़ी अच्छे अच्छे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो मैं विदाउट एनी डाउट आपको कह सकता हूँ कि मोटो की यूआई स्टॉक वाली मुझे फिलहाल के लिए काफ़ी बेटर पसंद आई है एज कंपेयर टू OnePlus की यूआई के। बाकी आपका है, पिक कर लो यार जो भी चीज़ आपको चाहिए, क्योंकि यार इस टाइम पे दोनों की ब्रांड वैल्यू भी काफ़ी आसपास आपको चलती हुई देखने को मिलेगी। लेकिन अगर बात रही बैटरी की तो वहां पे यार देखो OnePlus में पैंतालीस सौ एमएएच की बैटरी मिल जाती है, जो कि बैटरी बैकअप छह से सात घंटे के बीच का मुझे यहाँ पे देखने के लिए मिला है। मोटो में आपको सिर्फ चार हजार एमएएच की बैटरी मिलती है, जहां पे बैटरी बैकअप पांच से छह घंटे के बीच का आपको देखने के लिए मिलेगा। वहीं पर अगर मैं चार्जिंग की बात करूंगा तो यहाँ पे पैंसठ वाट की चार्जिंग OnePlus में आपको मिल जाती है, जो कि यार पैंतीस मिनट के अराउंड आपके फोन को फुल चार्ज कर देती है। वहीं थर्टी थ्री वाट की चार्जिंग आपको मोटो में देखने को मिलती है, जिसको फोन को चार्ज करने में अराउंड फिफ्टी एट मिनट्स यहाँ पे लगते हैं, तो फास्टर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा OnePlus। एंड हाँ, दोनों में ही गूगल डायलर मिलता है, तो कॉल रिकॉर्डिंग टाइम आपको अनाउंसमेंट दोनों में ही हो जाएगी। इन दी एंड बात रहती है कैमरास की। अब देखो यार दोनों में फीचर्स वगैरह Camera की यूआई में तो काफी सारे आपको देखने को मिल जाएंगे, दोनों में ही बहुत सारे देखने को मिलते हैं और दोनों में ही आप बैक Camera से तो फोर के थर्टी एफ में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब अगर बात रही Camera की तो मोटो में आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का ओआईएस के साथ आने वाला मेन Camera सेंसर है, फिफ्टी मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, साथ ही साथ आपको बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी Camera है। OnePlus में सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी Camera देखने को मिलता है। मेन Camera सेंसर से अगर बात रहती है ना तो मेन चीज की बस वो है ना, वो है ट्यूनिंग की। कलर ट्यूनिंग का फर्क आपको थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलेगा और यहाँ पे थोड़ा सा पता चलता है ना कि कौन ज्यादा इवॉल्व हुआ है ट्यूनिंग के मामले में। जहां पे आपको OnePlus में अगर आप लाइटिंग हार्श कंडीशन भी देते हो वहां पे भी अच्छी तरीके से फोटोज वगैरह को निकाल के देता है। मोटो यहाँ पे चैलेंज को थोड़ा सा ना ले नहीं पाता है सही से, मतलब आप इसको यार कंडीशन दो ऐसी जहां पे यार बहुत ज्यादा हार्श लाइटिंग है, ह्यूमन सब्जेक्ट है, तो वहां पे पूरा ही खराब कर देता है। या तो ह्यूमन सब्जेक्ट को एकदम डार्क कर देगा या स्किन टोन को एकदम आपको रेडिश बना देगा, बैकग्राउंड को कंट्रोल नहीं कर पाएगा, तो वो चीज एक थोड़ी सी देखने को मिलती है। लेकिन आप इसको नॉर्मल कंडीशन दो जहां पे यार सब चीज अच्छा सा लैंडस्केप बना हुआ है, तो वो डिटेल्स के साथ फोटोज भी कलर ट्यूनिंग के साथ अच्छी निकाल के देता है। नेचुरल कंडीशन में अच्छी आपको कलर्स भी देखने को मिलती है। जैसे कि मैंने बोला अगर आपको हार्श कंडीशन में यहाँ पर रहती है तो OnePlus थोड़ी सी बेटर यहाँ पर मेरे हिसाब से निकाल के देता है। हालांकि यार मोटो को बस ये है ना कि कलर ट्यूनिंग इतनी सही कर नहीं पाता है अगर उसको अच्छी कंडीशन मिलती नहीं है। तो सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट में मोटो को थोड़ा सा Camera यूआई में यहाँ पे वर्क करने की जरूरत है, जिससे और बेटर हो सकता है। OnePlus फिलहाल के लिए मैं कहूँगा कंसिस्टेंसी जो है ना हर जगह पे थोड़ी सी बेटर यहाँ पे परफॉर्म करती हुई मिलेगी। हालांकि OnePlus में डिटेल्स इतनी खास नहीं आती है अगर आप लो लाइटिंग में खींचो, लेकिन अल्ट्रा वाइड ऑफकोर्स यार मोटो का काफी बेटर निकल के आता है, काफी अच्छी डिटेल्स भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है और कलर ट्यूनिंग भी आपको काफी अच्छी यहाँ पे देखने को मिलेगी। अगर मैं सेल्फी Camera की बात करूंगा तो यहाँ पर भी मैं विदाउट एनी डाउट आपको कह सकता हूँ कि यार OnePlus की जो डिटेल्स हैं थोड़ी सी ज्यादा देखने को मिलती है, कलर ट्यूनिंग भी यहाँ पे आपको बेटर मिलेगी। मोटो में थोड़ी सी रेडिश टिंट आपको देखने को मिलती है स्किन में जो निकाल देता है, एंड साथ ही साथ डिटेल्स भी थोड़ी सी यहाँ पे कम लगती है। तो उस मामले में मैं कहूंगा यार मोटो को बस ये है ना कि एक चीज Camera डिपार्टमेंट में फिक्स करने की जरूरत है, खास करके जब हार्श लाइटिंग एक थोड़ी सी ऐसी लाइटिंग आ जाती है ना जी, चैलेंजिंग रहती है थोड़ी सी, वहां पे जो सॉफ्टवेयर की परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा रहती है, वहां पे वो मोटो थोड़ी सी चीज़ें लैक कर देता है, वहां पे वो वर्क नहीं कर पाता है। बाकी सारी चीज़ें तो मुझे काफ़ी सही लगी है।
तो देख सकते हो अपने हिसाब से किसको पिक करना है, क्योंकि डिस्प्ले काफ़ी मस्त है और इन हैंड फील भी काफ़ी मस्त मिलती है और इधर ब्रांड वैल्यू भी काफ़ी सही देखने को मिल जाती है। तो इस हिसाब से आपका कौन सा प्रेफरेबल है आप उस चीज़ के मामले में उठा सकते हो। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में भी बता सकते हो। मिलता हूँ नई वीडियो में, till then take care, bye bye, see you in next video.